So hi guys, my name is Rajat Chauhan and I am an aspiring standup comedian. Yes, aspiring because अभी स्टार्ट हुआ है करियर, तो मुझे भी नहीं पता कि यार ये कहाँ जाने वाला है। मैं खुद लर्न कर रहा हूँ अभी कि यार क्या होता है इसके अंदर। तो बहुत नई चीज़ है मेरे खुद के लिए। सो जो लाइफ में मैं सिर्फ इतना बताता हूँ कि मेरे पास कोई मोटिवेशनल कोट्स है नहीं, because have you notice कि अब इतने सारे मोटिवेशनल कोट्स हो गए कि उनको पढ़ने के लिए तुम्हें मोटिवेशन चाहिए। और अगर आप नोटिस करोगे ना तो इतने सारे सक्सेसफुल लोग हैं नहीं जितने कोट्स मिल रहे हैं मार्केट में। तो कल के दिन अगर मैं सरकार में आया ना तो मैं हर बंदे को सक्सेसफुल वाले को दो ही दूंगा कोट्स, तीसरा नहीं लिखेगा वो, क्योंकि इतने सारे हो गए ना, पढ़े नहीं जाते यार अब, और टफ हो गया है एक। और बॉलीवुड में भी देखो, अगर आप बॉलीवुड में भी देखोगे मोटिवेशन का मतलब क्या है, वो बेचारा ट्रैक के साथ भाग रहा है, चाहे वो आईएएस की तैयारी कर रहा है पर भाग वो ट्रैक के साथ रहा है। और वैसे सुखविंदर सिंह ने सारे गाने गाने हैं वही। तो बेसिकली लाउड आवाज़ चाहिए आपको जो आपको जगा सके, और यही चीज़ है। तो थोड़ा अपने बारे में बताता हूँ कि I am an engineer by education और I pass out in 2009। Engineering कर ली, लगा कि चलो ज़िंदगी में कुछ कर लेंगे, पैसे से कमाएंगे, गाड़ी वाड़ी लेंगे और शादी कर लेंगे। टिपिकल इंडियन लोग। बट आसान होता नहीं है, क्योंकि होता क्या है कि आपकी लाइफ में बहुत सारे हर्डल्स रहेंगे। हर्डल्स भी नहीं है यार, आपकी लाइफ का एंजॉयमेंट का फेस है वो। अब मैं सोचता हूँ मैंने Standup Comedy प्रोफेशन लिया, बहुत लोग पूछते क्यों ले लिया। The point is ये एक अनकन्वेंशनल फील्ड है और इसमें कोई पाथ नहीं होता, तभी अनकन्वेंशनल है। जिस दिन आपको पाथ मिल गया तो फिर वो अनकन्वेंशनल नहीं रहेगा। तो मैं बहुत क्लियर हूँ कि मुझे लगता है कि यार मुझे Comedy करनी थी, मुझे पसंद है। मैं जब मैं स्कूल में था तो होता ना, स्कूल में एक सबसे शरारती बच्चा होता है, मतलब इतना शरारती कि वो बहुत कम होमवर्क करके जाता है और वो दिमाग में सोच रहा होता है कि क्या क्या बहाने बनाने हैं। मैं वो था। और मेरी मैम ना हमेशा नोटबुक में ना ऐसे क्वेश्चन मार्क बना के भेजती थी बीच में, तो मैं घर जाने से पहले उसको रेड पेन से प्रॉपर दिल बना देता था। तो मेरी मैम पूछती ये क्या है, मैं कहा ये एक्सीलेंट से ऊपर वालों को देते हैं। तो नेक्स्ट दिन टीचर देखती थी कि ओहो दिल, तो मैम ना पूरा पेज काट देती थी। तो मैं घर जाने से पहले उसके आगे एक एरो और नीचे 3 डंडियाँ। मम्मी ये क्या है, मैं कहा टीचर पागल है मेरे प्यार में।
मतलब शरारती रहे हैं जैसा होता ना। और आपको क्लास में क्या होता था ना कि हमारी टीचर ने ना पनिशमेंट आउटसोर्स कर रखी थी, मतलब कि साथ वाला बच्चा तुम्हें थप्पड़ मारेगा। तो होता क्या था कि एक होता है ना क्लास में बच्चा जो कि फ्लैट फेस से, मतलब डेड पैन फेस से भी बातें कर लेता और हंसता नहीं है वो टीचर के सामने, और कई लोग कंट्रोल नहीं कर पाते थे। तो मेरे साथ कोई नहीं बैठता था क्योंकि मैं कोई भी बात कर सकता था। तो ऐसा होता था कि मैम कहती आउटसोर्स कर रखी है पनिशमेंट कि साथ वाला बच्चा तुम्हें थप्पड़ मारेगा, तो उसको दी रजत मारो रजत को इसको थप्पड़, तो कहता आराम से मारियो, अगली वाली तेरी भी हो सकती है। तो बेचारा ना ऐसे गुलाल नहीं लगाते, ऐसे हल्का सा ये लो, तो टीचर ये थोड़ी ना होती है पनिशमेंट, रजत अब तुम उल्टा मार के दिखाओ इसको, मैं कहा आ जाओ। तो यार मतलब बचपन से शरारती रहा हूँ मैं, ठीक है। और मुझे मज़ा आता था क्योंकि क्लास में एक होता है ना कि एक अटेंशन सीकर होता है, उसको हर तरह से अटेंशन मिलनी चाहिए। क्लास में कुछ भी कर दे, मतलब किसी और को मिल जाएगी तो मतलब पसंद ही नहीं है वो चीज़, तो वो रहा हूँ मैं। तो हमेशा क्या होता है कि Standup Comedy भी एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर क्या होता है ना कि आप स्टेज पर अकेले खड़े हो और आपको सब देख रहे हैं, तो आपको अटेंशन मिलती है। और मुझे लगता है कि यार मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद है। हर किसी को कुछ ना कुछ चीज़ें ज़िंदगी में पसंद होती हैं। तो मेरा मानना है कि अगर आप लाइफ में ना कुछ करना चाहते हो तो ना कंफर्ट जोन तोड़ो अपना। कंफर्ट जोन क्या होता है कि आपको ज़िंदगी में एक नौकरी मिल गई, आपको सैलरी मिल रही है। आप में से कितने लोग जॉब करोगे ज़िंदगी के अंदर? जैसे मैं बताता हूँ कि जब मैं जॉब करना स्टार्ट किया था ना मैंने अपना, तो मुझे लगता था कि इतनी सैलरी हो जाए कि क्रेडिट कार्ड मिल जाए, समझ रहे हो, क्रेडिट कार्ड एलिजिबल हो जाऊँ, क्रेडिट कार्ड दे जाए घर पे मेरे वो। अब फिर क्या हुआ कि एक साल बाद अब मैं सैलरी का वेट करता हूँ कि वो ईएमआई दे पाऊँ मैं क्रेडिट कार्ड की। तो आपने अपने आप को इस तरह से ढाला कि आपको लगता है कि ये लाइफ है, ऐसा नहीं है। क्यों आपको इतना कंफर्ट जोन में जाना है, क्यों? और दूसरी बात, आपको लाइफ में सच में अगर एंजॉय करना है तो भाई साहब आपके पास बहुत सिंपल सिंपल तरीके हैं एंजॉय करने के। आपकी लाइफ में इतनी सारी चीज़ें हैं, आप कर सकते। ज़रूरी आपको एक आईफोन ही मज़े देगा? आपकी लाइफ सिंपल है, सिंपल रखो ना उसको, और बी फोकस्ड। अब फोकस्ड कैसे होते हैं मैं बताता हूँ। आप में से कभी कितनों ने कभी कोई बाइक या स्कूटर लिया है? लिया? Have you notice कि जब आप लेते हो ना और जब चलाते हो तब आपको बाजार में आपके स्कूटर का ब्रांड दिखता है। यह है फोकस। थी तो वो पहले भी, बट अब आपको दिखता है। तो मैंने engineering करी, engineering के बाद क्या हुआ, मैंने जॉब स्टार्ट की। बट हुआ क्या कि मैंने जब पास किया तो मेरा एविएशन इंडस्ट्री में जॉब नहीं लगा, मतलब there was a recession in aviation industry और जॉब नहीं लगा। अभी क्या होता है ना कि जैसे अभी तो क्या है कूल हो गए लोग कि यार एक Comedy है या कुछ और प्रोफेशन चुन सकते हो। अभी तो engineering के बाद डिसाइड करते हैं कि अब फ्यूचर कैसे बनाना है। मतलब engineering और बीए एक ही हो गई है अब, बस engineering में पैसा ज़्यादा खर्च करते हो आप माँ बाप के।
और होता है यही चीज़ है। तो मैंने डिसाइड किया कि यार नहीं, मुझे ना अब कुछ करना पड़ेगा। और जॉब लगानी, बीइंग एन एल्डर, वो होता ना मिडिल क्लास में लड़का नहीं होता, बहन की शादी, जिम्मेदारी, समाज का प्रेशर, पड़ोसियों को प्रूव करने की इच्छा, ये मैंने कहा करना तो नहीं है। बट कभी अगर आप बाय डिफॉल्ट सबकॉन्शियस माइंड में करते हो आप, तो I decided कि मुझे कुछ करना है। तो अभी क्या हुआ कि I started working with the research firm, market research firm थी। मैंने उसके बाद काम करना स्टार्ट किया, वो भी स्क्रैच से, इन ऑपरेशंस, कुछ नहीं है उसके अंदर, काम कर रहे हैं, बट फोकस था यार काम करेंगे। कहीं ना कहीं ना अंदर से होता ना कि वहां पर भी इतना स्ट्रेस लेवल था कि मैं उनको हंसा देता था किसी बात पे भी, प्रेशर में भी हंसा देता था कि यार मजा आता। तो उन्होंने लगा यार तुम्हारे अंदर ना एक Comedy वाली बात है। मैं कहा ठीक है भाई, तो क्या पता मैं कर सकता हूँ इसको। तो I decided कि यार कहीं ना कहीं करना है। अभी क्या होता है कि जब आपने अपनी फील्ड से दूसरी फील्ड में जब जॉब करने जाते हो ना, तो आपको स्ट्रगल करनी पड़ती है। जैसे आपने engineering करी है, आप मार्केटिंग की फील्ड में चले गए, तो आपको ना वो सैलरी मिलेगी कभी भी, और ना आपको समझ में आएगा कि मैं क्यों कर रहा हूँ ये सब, क्योंकि जस्टिफाई नहीं कर पाओगे पेरेंट्स को भी। तो मेरे लिए वो मुश्किल था, बट क्योंकि मेरे पास कुछ था ही नहीं गौर करने के लिए, तो I decided कि मैं यही कर लेता हूँ। So I started working with the research firm, market research firm. थोड़े दिनों काम किया, बट कहीं ना कहीं अंदर था कि यार ये मेरे लिए नहीं है। और कभी भी देखोगे ना आप कभी भी कॉर्पोरेट में जाओगे तो कॉर्पोरेट की खूबसूरती ये है कि आप कांच की बड़ी बड़ी बिल्डिंग बनाते हैं वो लोग, कि जिसमें आप अगर आप नीचे देखो तो आपको लगे कि अगर मैं नौकरी छोड़ दी ना तो बहुत नीचे जाऊंगा मैं। और वही चीज़ जब आप इंटरव्यू देने जाते हो तो जब आप एकदम से बिल्डिंग में घुसते हो आपको लगता है ओ इनसे पैसे मांगूंगा मैं, ये तो सिर्फ रख लें यहाँ पे, कॉफ़ी मशीन से मैं काम चला लूंगा यहाँ पे। तो ये साइकोलॉजी पे वर्क करता है आपके। और मैं उसके अंदर फंसा कि यार पैसा मिल रहा है, 31 तारीख को सैलरी आ रही है, लाइफ कंफर्टेबल है, आपके कितने खर्चे हैं आपको। और शुरू शुरू में होता ना, जैसे मैं वो इंजीनियर था जिसको ये था कि जॉब जैसी जॉब लगेगी ना सबसे पहले मैं फास्टैग की वॉच लूंगा, ये सपना था मेरा। इससे ऊपर मैं कभी सोचा ही नहीं कभी भी। फिर थोड़ा पैसा आएगा तो बाइक ले लेंगे, गाड़ी ले लेंगे, फिर बाकी तो पापा का पैसा था ही ना। मतलब ये सोच में होता है, बट आइडियली लाइफ में ऐसा होता नहीं है। तो I decided कि मुझे आगे कुछ करना है। अभी क्या हुआ, जॉब चल रही थी, उसमें इतना टाइम नहीं था क्योंकि आप कंज्यूम हो गए। एक साल जॉब के अंदर आपको टाइम लगता है समझने में कि अरे जॉब ये है। फिर आपको एक साल में आपके टेस्ट बड डेवलप होते हैं, आपको बर्गर पिज़्ज़ा अच्छा लगता है बट वो महंगे आते हैं। फिर आप कहते हो कमाएंगे तो भी खाएंगे, और आप उस लाइफ के अंदर घूमते रहते हो। अभी आप मानोगे नहीं, मैंने 7-8 साल कॉर्पोरेट में दिए हैं, और what I have learned is कि भाई साहब कुछ नहीं होता वहाँ पे।
जो किताब में हमने पढ़ा था 12th के अंदर पानीपत की लड़ाई, वो यहाँ कहीं काम नहीं आती है, क्योंकि यहाँ पर एक अलग माहौल चल रहा है। कॉर्पोरेट एक अलग ही माहौल है। आपको लगता है कि यार कंफर्ट मिलेगा, आराम से सीट मिल रही है, कुर्सी मिल रही है, सफाई होकर जा रही है, ये कंफर्ट है ना। आपको उन्होंने वो कंफर्ट दे दिया है कि कॉफ़ी मशीन लगी है, इतना प्यारा सेटअप है, ओहो कितना ब्यूटीफुल। हम यहाँ अपने हॉस्टल से निकले तो यार एक अलग लाइफ होगी ना। और वो उसके अंदर जब आप घुसते हो ना तो आप 7-8 साल उसी में घुसे रहोगे, क्योंकि आप सुबह निकले रात को आए। जैसे मैंने पहली बार जब HR को इंटरव्यू दिया ना तो कह रहे आप सिलेक्टेड हो गए। मैं कहा thank you. कह रहे बस आपको क्या करना है, 4 फॉर्मल वेयर लेने हैं, एक एथनिक वेयर लेना है और एक इनफॉर्मल वेयर लेना है। तो मैंने कहा ये बता दो कि स्कूल बुक्स कहाँ से लेनी है, जब सभी फिक्स कर दिया आप लोगों ने। और HR भी एक चीज़ है ना, बड़े प्यार से फंसाती है आप लोगों को। अरे यार हम लोग ना बिल्कुल फैमिली की तरह काम करते हैं यहाँ पे। मैं कहा ना, मैं अपनी फैमिली का इतना टाइम स्पेंड नहीं करता। और जब आप 7-8 साल दे देते हो ना तो आप होते हो बोर। अब फिर आप क्या करते हो, आप खुशियाँ ढूंढते हो अलग चीज़ों में। जैसे बताता हूँ कि कॉर्पोरेट में मंडे का मतलब पता क्या है, आप नए कपड़े पहन के जाते हो और सब लोग बोलते हैं अरे बहुत नाइस शर्ट। आपका मंडे मोटिवेशन यही है, आज अच्छा खा लेंगे, बस यही है, यही है कॉर्पोरेट। आपको पैसे मिल रहे हैं 31 तारीख को, आपको समझ में आ रहा है कि पैसा आ गया, हमने खर्च कर लिया, शॉपिंग कर ली वीकेंड पे, और यह और फिल्म देख ली, घूम लिए, बस यही है। बट 8 साल 9 साल के बाद आपको लगेगा ये क्या है यार लाइफ, ये इसमें कुछ नहीं रखा, सब मोह माया है। तो I decided कि यार मुझे इस फील्ड में नहीं रहना है। तो फिर थोड़ा 2-3 साल लगे मुझे इस चीज़ को फिगर आउट करने की मैं कैसे कर सकता हूँ। So in 2013 I shifted to Mumbai. I am born brought up in Delhi, like everything is done in Delhi. तो अभी क्या होता है ना कि मैं मूव हुआ मुंबई में, मुझे लगा स्टैंड अप वहाँ पे कुछ हो सकता है स्टैंड अप में, क्योंकि स्टैंड अप तब बिल्कुल नया नया आया था मार्केट में, सिर्फ एक ही क्लब था जो कि मुंबई में था। तो हमने कहा, मतलब जनरली क्या होता है कि Standup Comedy में एक होते हैं open mics. Open mics basically वो जगह होते हैं जहाँ पर आप पहली बार जाते हो एक फनी थॉट के साथ कि भाई मैं बहुत ही फनी हूँ, मतलब ऑडियंस मेरे ऊपर, मैं निकलूंगा ना बाहर तो मेरी गाड़ी के पीछे बतासे फेंकेंगे, समझ रहे हो, मतलब ऐसे सिक्के भी फेंक देंगे कई लोग। तो मैं अपने बतासे इकट्ठे लेके घूमता था कि कोई फेंकेगा जरूर, वो नहीं होता है। तो मेरे दिमाग में था कि मैं ओपन माइक में जाऊंगा, परफॉर्म करूंगा, शायद अच्छा करूंगा, बट ओपन माइक वर्ड ही नहीं पता था मुझे। तो मैं मूव हुआ दिल्ली से, जॉब छोड़ के मुंबई चला गया। वहां पे मैंने जॉब ली और वहां जॉब स्टार्ट कर दी। अब होता क्या है जब आप जॉब करते हो ना तो वही वाली बात है, आप फिर रूटीन में फंस गए, अच्छी सैलरी तो अच्छे वाले पिज़्ज़े, अच्छे वाले बर्गर, और बस वीकेंड पे शॉपिंग और लाइफ कंप्लीट। तो भाई ठीक है, बाकी फिर लैपटॉप भी खरीद लेते हो नया वाला और डाउनलोड करते हो टॉरेंट से सारी मूवियाँ, और वीकेंड पे लेस के साथ, और मंडे को वापस ऑफिस। तो ये लाइफ करी। फिर रियलाइज कि नहीं यार ये नहीं हो पाएगा लाइफ में अब, क्योंकि अगर मैं ऐसा रहूँगा ना तो मैं शायद कभी कर ही नहीं पाऊंगा कुछ और। आप जॉब करते रहोगे, when you will reach 40 आपको लगेगा यार अब तो मतलब EMI देनी है, घर खरीदना है। मैंने कोई आज तक EMI पे काम ही नहीं किया अभी तक, मुझसे होता ही नहीं है वो। मुझे लगता है यार ये बर्डन है, जो चीज़ मैं खरीद नहीं सकता मैं उसके लिए 5 साल का टेन्योर बना के चलाऊँ कि अब मैं पे करता रहूँगा उसको, क्यों? तो मैंने वो कभी किया ही नहीं है, मेरे पास कोई EMI नहीं है अभी भी, और मैं खुश हूँ इस चीज़ से। छोटा है पर अपना खुशी है लाइफ के अंदर इतनी भी। तो I decided. तो अभी क्या हुआ कि मैंने वहाँ पे क्या किया, शाम को करने स्टार्ट किया ओपन माइक्स। पहला बार ओपन माइक किया, पहली बार, मजाक नहीं कर रहा, जो सोच गया था ना कि लोग पागल हो जाएंगे, बताशे फेंकेंगे, भाई साहब कोई हंसा भी नहीं, हंसा ही नहीं, बस ऐसे उनके शरीर यहाँ थे, आत्मा निकल चुकी थी रूम से, उन्होंने देह त्याग दिया था यहीं पे, वो बैठे थे ऐसे कि हाँ वो हैं, कोई हंसने नहीं। मैंने कहा भैया बता दो तो सही लग रहा है, जवाब ही नहीं। मैं कहा एक बार मेरी आंखों में देख के बता दो तो सही लग रहा हूँ, किसी ने जवाब नहीं दिया। रियलाइज कि ठीक है मेहनत करनी पड़ेगी। फिर वहां से स्टार्ट किया। तो क्या हुआ कि 4-5 महीने करे ओपन माइक्स काफ़ी किए, अच्छा लगा कि थोड़ा सा एक एक लाफ आने लगा। पहला लाफ आया किसी जोक पे, मैं आज सोचता हूँ ना अपना पहला जोक, तो मैं कहता हूँ क्या क्या जोक लिखा था मैंने ये, मानो कि नहीं, मैंने उस टाइम ना पेन की निब तोड़ दी थी लिखते ही। मैं कहा अब इससे ज़्यादा फनी मैं कभी हो ही नहीं सकता। और फिर मैं उस जोक को लेके एक दिन गया ओपन माइक में फिर से, भाई कोई नहीं हंसा। फिर लोगों ने अपने शरीर त्याग दिए। फिर मुझे लगा नहीं हो पाएगा ये, तो फिर मैंने 3-4 महीने फिर Comedy नहीं की, पर मैं देखने जरूर जाता था, क्योंकि मुझे लगता था कि यार ऑफिस 7:30 बजे निकलता था और आराम से किसी भी वेन्यू पे जाता था जहाँ पर ओपन माइक होते थे, देखता था और लगता था कि यार ये स्ट्रेस खत्म हो जाता है इससे मेरा। अब क्या हुआ, 3-4 महीने नहीं किया, फिर मुझे 1-2 कॉमिक्स मिले जो अच्छे थे, उन्होंने बात की कि रजत यार करना चाहिए आपको, मैं कहा ठीक है। फिर दोबारा स्टार्ट किया, 3 महीने मैंने बिल्कुल नहीं किया, पर मैं देखने जरूर जाता था, क्योंकि ना आप देखते हो कि यार होता नहीं कभी कभार आपके माइंड के अंदर एक अलग से चल रहा होता है, कभी आपकी किसी लड़ाई होती है ना किसी से, तो आप घर आके सोचते हो कि अगर वो ये बोलेगा तो मैं ये बोल दूंगा, फिर मैं मुक्का मारूंगा, वो मुक्का मारेगा, अल्टीमेटली आप जीतते हो उस लड़ाई में, तब तक वो लड़ाई चलती रहती है आपके दिमाग में। तो ये वही लड़ाई थी मेरे दिमाग में कि मुझे Comedy करनी है, मुझे अच्छा करना है, जीतना है, जो भी करना है। तो अब हुआ, थोड़ा थोड़ा करना शुरू किया। Then I came back to Delhi because थोड़ा घर वर को देखना होता है, तो मैं वापस आ गया। ठीक है, अब मैं घर वापस आया, मैंने यहाँ Comedy स्टार्ट करी। अब जब यहाँ स्टार्ट करी तो थोड़ा सा वो होता है ना दिल्ली वाला, क्योंकि मैं दिल्ली वाला हूँ। अब मैं गया था मुंबई, और पता मुंबई, आप में से कितने लोग मुंबई गए हो कभी भी? काफ़ी सही। मैं बता रहा हूँ मुंबई के लोग भी बहुत अच्छे होते हैं जब तक वो लोकल में नहीं चढ़ते।
ये फालतू में कंपेरिजन कर रखा है दिल्ली मुंबई, कुछ नहीं है, सब लोग अच्छे होते हैं वो। और काफ़ी एक्सपीरियंस मेरा मुंबई का रहा है। अब मैं वापस दिल्ली आया, I started doing stand up comedy again, पर अब ना मैं कभी छोड़ा नहीं मैंने Comedy उस दिन के बाद। आज ऑलमोस्ट 5 साल हो गए, मैं उस 5 साल के टेन्योर को देखता हूँ ना अपने, बहुत अच्छा रहा। मुझे लगता है मैंने वही कमाया है। मज़ा आता है ना यार। आप पूरे दिन स्ट्रेस में आए हो, मैं आपको शाम को हंसा रहा हूँ, मैं खुद स्ट्रेस में आया हूँ पूरे दिन और मैं आपको हंसा रहा हूँ। आपका एक लाफ मतलब मुझे जो एनर्जी देता ना, मैं मजाक नहीं कर रहा, वो कोई चीज़ नहीं दे सकती। अब कोई लोग कहते हैं ना कि मैं इसे पैसे से कंपेयर नहीं कर सकता, भाई मैं कर सकता हूँ। अल्टीमेटली देखो आपको पैसे कमाने हैं और पैशन ठीक है, आपका पैशन है तो आप उसमें ज़्यादा टाइम डाइवर्ट कर सकते हो, आप ज़्यादा देर कर सकते हो, वो फॉर श्योर होगा, हर एक का अपना होगा। बट एक फिगर आउट तो कर लो कि आपका पैशन क्या है। बहुत लोग मुझे लाइफ में मिलते हैं, कहते हैं यार हम ना, आप अच्छा है कि आपने अपना पैशन डिस्कवर कर लिया, हम तो अभी तक कर ही नहीं पाए। तो अब सोचो ना आप, जैसे मैं आपसे पूछता हूँ, कई लोगों का ना फेवरेट कलर होता है, हर एक का बंदे का फेवरेट कलर, ठीक है, क्या आपका फेवरेट कलर? ब्लू। मैं बताता हूँ कि आप दिल पे हाथ रख के बताना कि आपकी जिंदगी में ऐसा कब आया था ओकेशन जिसपे आप घर में बैठे थे कि मेरा फेवरेट कलर क्या हो सकता है। आपकी जिंदगी में वो कोई ओकेशन आया नहीं था, बस आपने एक बार सोचा और आपने मान लिया। इसी तरह से आप अपने पैशन को डिस्कवर कर लो। पैशन नहीं, और क्या पता पैशन ना भी हो आपका, कोई नौकरी ही आपका पैशन हो तो आप वो भी कर सकते हो, बट एटलीस्ट अपने आप को सॉर्टेड रखो, क्लियर रखो, फोकस। पता ना जब आप स्कूटी खरीदते हो वैसा वाला फोकस कि भाई मेरी वाली स्कूटी मार्केट में तहलका मचा रही है, मेरे पास सबके पास यही बाइक है, तो वही होना चाहिए। Once you have that focus ना, आप कर जाओगे। और कभी भी ना रिजल्ट्स मत एक्सेप्ट करो, रिजल्ट की रिजल्ट आएंगे ये वाले, क्यों? जर्नी है ये आपकी, आप जर्नी को एंजॉय करो। मुझे लगता है लोग कहते हैं ना सक्सेस के बाद आदमी बढ़ जाता है, वो जाता है, मुझे पता ही नहीं है। हम अपने सपने में सिर्फ ये सोचते हैं कि हमें सक्सेस मिले, उस मिलने के बाद हम क्या करने वाले हैं हमारे दिमाग में कुछ नहीं होता। आप सिर्फ सक्सेस को एंजॉय करना चाहते हो, उसके ऊपर का लेवल आपको कुछ नहीं पता, वहां पे कैसे रिएक्ट करोगे, आपको लोग मिलेंगे। जैसे मुझे कोई बार कई बंदे मिलते हैं, वो पूछते हैं कि यार अरे आप Rajat Chauhan हो? लाइक हाँ। आप स्टैंड अप कब करते हो, आप यहाँ मिल रहे हो मुझे? तो मिलता हूँ मैं लोगों से, बट मुझे पता नहीं होता कि मैं क्या रिएक्ट करूँ, मुझे खुद नहीं पता। वो कह रहे आप, मैं कहा जी, एक बंदा मेरे से मिला था, मतलब वो शिवर कर रहा था, तो मैं भी शिवर करने लगा, तो उनको लगा मैं खली बली कर रहा हूँ दोनों आपस में। <laughs> तो मुझे खुद नहीं पता। तो इसलिए बेस्ट पार्ट है कि कोई सक्सेस का मीनिंग ही नहीं है। आप प्रोसेस को एंजॉय कर लो, आप जर्नी को एंजॉय कर लो, और यही बेस्ट रहेगा। क्या एंड रिजल्ट्स हैं उस पर फोकस ही मत करो, क्योंकि आप फिर कंपेयर करोगे तो दुखी होगा, तो इससे बढ़िया छोड़ दो। So that's my time, you मेरा लवली ऑडियंस, thank you. अरे।